इतिहास में कुछ महान नेताओं के नारे अमर हो जाते हैं। जय जवान, जय किसान, शास्त्री जी ने कहा था। तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा, नेताजी ने कहा था। लेकिन कुछ निकम्मे नेताओं के भी नारे अमर होते हैं। मैं नाम नहीं लूँगा। एक निकम्मे नेता ने कहा, न हमारी सीमा में कोई घुसा हुआ है, न कोई आया। यह भी अमर हो गया नारा। जब गलवान में चीनी सेना हमारी पोस्ट पर कब्जा करने आई, तब यह सफेद झूठ इस देश के सामने परोसा गया और यह अमर हो गया। लेकिन ये चीनी घुसपैठ सिर्फ बॉर्डर तक हो, वहीं तक सीमित रहे, ऐसा नहीं। अब वो गुजरात तक पहुँच गई है। वो ऐसा राज्य जिसमें जहाँ से प्रधानमंत्री खुद आते हैं, जहाँ से गृह मंत्री खुद आते हैं, उस राज्य में चीन की घुसपैठ कैसे हुई है आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। न केवल घुसपैठ हुई, ये व्यक्ति पाकिस्तान से सटे हुए दो जिले बनासकांठा और पाटन, वहाँ बैठकर नौ दिन में 1400 करोड़ रुपए की चपत लगाकर गायब हो गया। देखिए लोगों की शिकायतें, 2022 की शिकायतें आपको स्क्रीन पर दिख रही हैं, जो इसके विक्टिम्स थे, जो शिकार थे इस स्कैम के। भोले भाले लोग गुजरात के 1200 लोग इसके शिकार बने। और ये व्यक्ति, आप सोचिए कितना संवेदनशील इलाका है गुजरात के ये जिले जो पाकिस्तान से सटे हुए हैं, वहाँ एक चीन का व्यक्ति आता है और ये उस दौरान आता है जब प्रधानमंत्री महीने में एक या दो या तीन या चार बार गुजरात प्रचार करने जा रहे थे चुनाव। उस दौरान ये स्कैम भी हो रहा था। पुलिस व्यस्त थी या पुलिस किसी दबाव में थी, ये क्या चल रहा था, इसका उत्तर आप लोग ही ढूंढेंगे, हम भी ढूँढने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन कुछ तो चल रहा था।